Hello students, now we start a new chapter body movements. Body movements जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है कि बॉडी बॉडी में होने वाले मूवमेंट्स। तो बॉडी में क्या क्या मूवमेंट्स होते हैं? आप वॉक करते हैं, रन करते हैं, क्लाइंब करते हैं, फॉल हो जाते हैं, कभी कभी क्रॉल भी होते हैं जब आप छोटे होते हैं। तो बहुत सारे मूवमेंट हमारी बॉडी में होते रहते हैं। पर कुछ ये मूवमेंट तो आपको दिखाई पड़ रहे हैं, बट कुछ मूवमेंट ऐसे होते हैं जो आपकी बॉडी के अंदर होते रहते हैं, जो हमें ऊपर से दिखाई नहीं पड़ते हैं। जब मूवमेंट कभी किसी चीज़ से होता है हमारी बॉडी के अंदर, तो वो दो पार्ट्सों की के जॉइंट्स में होने की वजह से होता है। अगर जॉइंट नहीं होगा तो हमारी बॉडी मूवमेंट नहीं कर पाएगी। जैसे आप अगर इसे देखेंगे तो आप अगर शोल्डर से यहाँ से इतने एरिया को देखेंगे तो आप इसको मूव कर सकते हैं क्या? इतने एरिया को नहीं कर सकते हैं। जब आपके ऊपर वाले एरिए और ये नीचे वाले एरिया में हैंड में ये बीच में एक जॉइंट दिया गया है, इस जॉइंट की वजह से आप मूवमेंट कर पाते हैं, आप अपने एल्बो को टर्न कर सकते हैं, मूव कर पाते हैं। तो इस चैप्टर में सबसे पहले हम बात जॉइंट्स की करते हैं। ये आपके नेक और हेड के बीच में ये जो रिंग टाइप में बनी हुई है, ये आपकी एक जॉइंट है, इस वजह से आप अपनी गर्दन को रोटेट कर पाते हैं। तो बात हम सबसे पहले जॉइंट के करेंगे इस चैप्टर में। तो पहली जॉइंट जो बात करते हैं वो है ball and socket joint. Ball ball से आप देख ही रहे हैं कि बॉल टाइप में जो शेप होती है, इसके कारण इसका नाम बॉल एंड सॉकेट जॉइंट पड़ा है। तो ये जो जॉइंट होते हैं ये हमारे हिप एरिया में और हमारे शोल्डर एरिया में होते हैं। ये जॉइंट जो होता है वो 360 एंगल में रोटेट मूवमेंट कर लेता है। इसके बाद पाइवट जॉइंट की बात करेंगे। ये आपके नेक और हेड को जॉइंट करता है और ये आपके लेफ्ट राइट अप डाउन ये मूवमेंट कर सकता है। ये आपका 360 एंगल में मूवमेंट नहीं कर सकता। अगले जॉइंट की बात करेंगे हिंज जॉइंट की। हिंज जॉइंट जो होता है आपके एल्बो पे होता है, आपके नी पे होता है। ये आ, सिर्फ एक ही साइड टर्न कर सकता है, मूवमेंट कर सकता है। ये अप डाउन या बैक में और फॉरवर्ड में नहीं हो सकता है। इसका मूवमेंट सिर्फ एक ही साइड में होगा। जैसे आपकी एल्बो है वो आपके ऊपर की ओर मूवमेंट करती है और जो आपका नी है वो आपको पीछे की तरफ आपका मूव करता है। आप इसको इधर उधर भी इसका जो राइट एंड लेफ्ट है वो भी टर्न नहीं कर सकते हैं। अगली जो जॉइंट की बात करते हैं वो है फिक्स जॉइंट। फिक्स जॉइंट जो होता है ये हमारा मोस्टली हमारे जो हेड एरिया में वहाँ होता है। जो छोटी छोटी बोन्स होती हैं उनको ये जॉइंट रखने का काम इसका होता है। स्केलेटन स्केलेटन ऐसी चीज़ है जिसके ऊपर हमारी पूरी बॉडी बनी हुई है। हमारा जो ये जो शरीर है इसकी जो शेप है वो स्केलेटन की वजह से होती है। अगर स्केलेटन नहीं होगा तो हमारी बॉडी को एक शेप नहीं मिल पाएगी। दूसरा ये जो हमारे इंटरनल जो पार्ट्स होते हैं, स्टमक है हमारा, हमारा लिवर है, अन्य जो भी फंक्शंस हैं हमारे बॉडी के अंदर जो भी इंटरनल पार्ट्स हैं उनको प्रोटेक्ट करने का काम हमारे स्केलेटन करता है। आ, आपकी बात की जाती है कि आपकी बॉडी में 206 जो बोन्स होती हैं टोटल जो होती हैं बड़ी छोटी सब मिला के, पर जब एक न्यू बॉर्न बेबी हो, न्यू बॉर्न बेबी होता है उसकी जो बोन्स होती हैं वो बहुत ज़्यादा होती हैं, आ, तो वो कैसे कम हो जाती हैं धीरे धीरे बड़े होने के साथ? तो उसकी एक वजह ये है कि ये जो आपके पीछे के एरिया में जो आपकी बैक बोन जो होती है, आपकी जो रीढ़ की हड्डी की जो बोन होती है, ये पूरी एक स्टेट और मोटी बोन होती है। तो जब बच्चा पैदा होता है तो यहाँ पे उसकी बहुत सारी छोटी छोटी बोन्स होती हैं, पर जैसे जैसे वो बड़ा होता है तो क्या होता है, वो उसकी जो छोटी छोटी बोन्स होती हैं वो एक जगह जो कलेक्ट हो रही होती हैं वो एक ही बोन में मिल जाती हैं और वो सिर्फ एक मजबूत बोन बन जाती है। तो हमारी जो बोन्स की जो काउंटिंग होता होती है वो थोड़ी सी कम हो जाती है। बात करेंगे रिबकेज की। रिबकेज जो होता है ये हमारे चेस्ट एरिया में होता है। ये आ, हमारी जो आ, ये जो चेस्ट होता है इसको प्रोटेक्ट करने का काम करता है। ये आप देख रहे हैं आपकी ये शोल्डर बोन है। शोल्डर जो बोन है ये ह्यूमरस, कैल्विकल और ये स्कैपुला से मिलकर बनी हुई होती है। जैसे छोटे बच्चों की कभी-कभी आपने देखा होगा, ये जो इसको बोलते हैं गांव में जैसे हंसली बोल देते हैं, ये जैसे हम उसको पकड़ के उठा लेते हैं तो ये हिल जाती है। ये पहले बहुत सॉफ्ट होती है छोटे बच्चों की, फिर धीरे-धीरे ये मजबूत हो जाती है और स्ट्रॉन्ग हो जाती है। और हम बच्चे को फिर जब वो ढाई तीन साल का होता है तो अगर हम उसको उछाल भी लेते हैं तो बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है। शुरू में ये बहुत कमज़ोर होती है, फिर ये तीनों जो बोन्स होती है ये फिक्स होकर एक शोल्डर बोन कहलाती हैं। पेल्विक बोन, पेल्विक जो बोन होती है वो हमारे हिप एरिया में होती है। हम जहाँ से सिट करते हैं, हम बैठते हैं, तो जो बैठने के टाइम पे जो हमारी जो बोन काम करती है, जिस पर हमारा वेट जाता है, वो पेल्विक बोन पे जाता है। ये भी हमारे बॉडी का एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग बोन है। स्कल, स्कल आप देख रहे हैं, ये हमारे ब्रेन को प्रोटेक्ट करने का, आप ये कह सकते हैं ये हेड है हमारा एक तरह से। पूरा जो हमारा जो ऊपर का जो एरिया है, हेड वाला एरिया, ये उसको प्रोटेक्ट करने का काम होता है। ये इसके अंदर ब्रेन वगैरह और सारी चीज़ें सिस्टम आपकी ऊपर के एरिया की इसमें सेफ रहती हैं। अभी तक आपने बोन को जैसे देखा था कि वो स्ट्रॉन्ग होती है, हमारी बॉडी को प्रोटेक्ट करती हैं, पर कुछ बोन ऐसी होती हैं जो बहुत सॉफ्ट होती हैं, वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं होती हैं। जैसे ये आपके जो ईयर में होती है, ये जो ऊपर का एरिया होता है ये आपका थोड़ा स्ट्रॉन्ग होता है, और ये जो आपका नीचे का एरिया होता है थोड़ा सा सॉफ्ट होता है। तो क्या है, ये जो बोन होती है इसे कार्टिलेज बोन बोलते हैं, जो भी आपकी ये सॉफ्ट बोन होती हैं, ये जो ईयर के एरिया में पाई जाती हैं। अब आपकी मसल्स की बात करते हैं। मसल्स जो होती हैं वो हमारी बॉडी को एक स्ट्रक्चर को एक संभालने का काम करती हैं। हमारी जो बोन्स होती हैं उनको एक शेप दे देती हैं। बोन्स केवल अगर आप इस साइड का एरिया देखेंगे, ये आप केवल ये बोन्स बोन्स देखेंगे तो आपकी जो बॉडी है वो एक अच्छी नहीं लग रही है। और क्या होगा, इस पर सीधे प्रेशर पड़ेगा किसी चीज़ का, हम बाहर से आउटर प्रेशर कोई देंगे तो वो क्रैक हो सकती हैं। तो मसल जो होती हैं वो हमारी बॉडी को, हमारी जो बोन्स हैं उनको एक प्रोटेक्ट करती हैं। बात करेंगे अब बहुत सारे एनिमल्स होते हैं, उनके डिफरेंट डिफरेंट मूवमेंट होते हैं। Gait for gait for animal जो होते हैं वो डिफरेंट टाइप के होते हैं। सबसे पहले बात करेंगे हम अर्थवॉर्म की। अर्थवॉर्म जो होता है वो हमारे कहते हैं वो जो जो हमारे फार्मर होते हैं, जो किसान होते हैं, उनको, उसको उसका फ्रेंड भी बोलते हैं। क्यों? ये मिट्टी में जो मिट्टी में जो होता है, जो खेत होता है, उसमें छोटे छोटे छेद कर दे करता रहता है। इसकी वजह से क्या होता है कि जो खेत होते हैं, जो ज़मीन होती है, उसमें बाहर से ऑक्सीजन का आना जाना बना रहता है, जिससे कि वो ज़मीन जो होती है वो उपजाऊ हो जाती है। ये जब भी मूवमेंट करता है अर्थवॉर्म तो ये अपने आगे वाले एरिया से मूवमेंट करता है। इस ये कभी ऐसा नहीं होगा कि आप इसको पूरा चलता हुआ देखेंगे, आपका ये पूरा एक साथ कभी भी चलता हुआ आपको दिखाई नहीं पड़ेगा। जब ये अप, अपने आगे वाले एरिया से चलेगा तब तक ये पीछे वाला जो इसका एरिया है वो एक जगह उसको जकड़ के रह रखेगा ज़मीन को। जब ये आगे वाले एरिया से बढ़ जाएगा, थोड़ा मूवमेंट कर जाएगा, तब फिर ये अपने पिछले वाले एरिया को छोड़ता है, फिर आगे बढ़ने की कोशिश करता है और धीरे धीरे ये मूवमेंट करता है। ये देखिए, ये जब आप देख रहे हैं इसकी शेप देखिए, आपको एक सेल दिखाई पड़ रही है, आपको ये सेल दिख रही है। आप इस सेल को जब देख रहे हैं तो आपको क्या दिखाई पड़ रहा है कि ये जो आपके छोटे-छोटे शंख नहीं होते घर में, आपने देखे होंगे, आप जो शंख दे, देखते हैं तो ये शंख टाइप में होती है, इसको आप क्या स्पेल बोलते हैं। तो ये इसका कोई भी काम नहीं है, ये केवल इसके जो ये पैर वाला जो इसका एरिया है, जब इसको चलना नहीं होता है तो ये जो अपने पैरों के इस शेल के अंदर प्रोटेक्ट रखता है, इसको बंद करके रख लेता है। जब इसको चलना होता है तभी इस सेल के अंदर से ये पैल के अंदर से, पेबल्स के अंदर से निकालता है। कॉकरोच, कॉकरोच के थ्री पेयर में पेयर होते हैं। एक जो इसके उड़ने के विंग्स जो काम में आते हैं, एक जिसको चलने के काम में आते हैं, पकड़ के रखते हैं, और एक इसको तैरने के काम में आते हैं। और इसकी जो ऊपर की जो बॉडी होती है, इसका ये जो कवर होता है वो बहुत स्ट्रांग होता है, बहुत मजबूत होता है। कहा तो ऐसा जाता है कि अगर पृथ्वी पे कोई विनाश होगा, अर्थ पे अगर कोई दिक्कत आएगी, कोई प्राकृतिक आपदा आएगी, तो ये कॉकरोच अपने को प्रोटेक्ट करने में सबसे ज़्यादा सहायक होगा। इसका बॉडी ये अपने आप को बचा सकता है।
बर्ड्स की बात करते हैं तो बर्ड्स बहुत टाइप के होते हैं। आपने बहुत सारे बर्ड्स देखे हैं जो उड़ते हैं, कोई बहुत ज़्यादा ऊंचा उड़ता है, कोई कम उड़ पाता है, कोई नहीं भी उड़ पाता है, कोई थोड़ा थोड़ा चल ही पाता है, पर वो सारे जो इस इस शेप के जो होते हैं वो सभी बर्ड्स की कैटेगरी में आते हैं। इसमें डक है और स्वान है आपका, ये जो पानी में तैरते हैं ये ज़्यादा उड़ नहीं पाते, थोड़ा थोड़ा उड़ के फिर बैठ जाते हैं। क्यों? क्योंकि उनके, इनके जो विंग्स होते हैं वो थोड़े से हैवी होते हैं, तो ये बहुत ज़्यादा स्काई में फ्लाई नहीं कर सकते हैं। बात करते हैं फ़िश की। फ़िश आपने देखी है कि फ़िश की जो आप शेप देख रहे हैं इनकी, ये आगे से कैसी है, पतली है, फिर पीछे से भी पतली, पीछे इसके ये जो विंग्स दिए गए हैं और बीच में ये कैसी है, थोड़ी थिक है। तो पतली होने की वजह से इसको ये फ़ायदा होता है कि जो ये वाटर में होती है वो शार्प तरीके से ये स्विम कर सकती है। और इनके जो विंग्स होते हैं ये इनके पानी को हटाने में जब ये स्विम करते हैं तो उसमें अच्छा काम करती हैं, इनको हेल्प करती हैं। आपने कभी-कभी डिस्कवरी चैनल पे देखा होगा कि जब जब कुछ लोग होते हैं जो हमारे गोताखोर टाइप में या कुछ लोग होते हैं जो उसमें रिसर्च करने के लिए जाते हैं, तो वो अपने पैरों में ऐसे ही विंग शेप में कुछ बांध लेते हैं, पंख टाइप में, तो क्या होता है उससे उनको तैरने में आसानी होती है। बात करते हैं स्नेक की। स्नेक क्या होता है, बहुत लंबा होता है, जितना ये लंबा होगा उतना ही ये चलने के लिए ये जो होगा ये बहुत ज़्यादा घुमा घुमा के चलता है, ये कभी भी स्ट्रेट नहीं चल सकता है। अगर ये स्ट्रेट चलेगा तो ये बिल्कुल भी चल ही नहीं पाएगा। दूसरा, ये जो एकदम प्लेन जगह होती है वहाँ पे बहुत ज़्यादा तेज़ से नहीं दौड़ पाता है। और जब ये दौड़ता है तो जिस, जिसकी इसकी जब लंबाई होगी, जब ये टेढ़ा मेढ़ा चलेगा तो इसमें ना लूप बनते हैं इसके, तो लूप बनने की वजह से इसके अब आप इसमें देख रहे होंगे इसकी पूंछ यहाँ से यहाँ तक आ रही है, इसमें इतने सारे लूप बनने हैं। तो लूप बनने से क्या होता है कि इसके जितने लूप बनते हैं तो इसको आगे की तरफ बढ़ने के लिए प्रेशर मिलता है, इसको ये आगे की तरफ बहुत तेज़ से फास्ट से रन कर सकता है।